दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है ना कि औरत सिर्फ ऐसा वाला काम करने के लिए बनी है, औरत के साथ हमको ऐसा वाला ही काम करना है, मतलब औरत ना एक सेक्स की मशीन है, औरत के साथ हमको सेक्स ही करना है। दोस्तों अगर आपको भी ऐसा लगता है कि बाकी पुरुषों के जैसी मुझे भी कोई औरत पटे, मुझे भी कोई लड़की पटे और मैं उस औरत के साथ घपाघप कर सकूं, अभी ना मैं ज़िंदगी में ना अकेले रह रह के ना अकेले में हिला हिला के बहुत ज़्यादा मतलब बोर हो चुका हूँ, अभी मुझे एक औरत की ज़रूरत है। मैं ना बहुत सारे पुरुषों को देखता हूँ कि उनके पास ना बहुत सुंदर सुंदर औरतें होती है, पर आज तक मुझे ना कोई भी औरत नहीं पटी, तो मुझे अभी एक औरत को पटा नहीं है। दोस्तों आज का जो वीडियो है ना दोस्तों सिर्फ आपके लिए बना है, क्योंकि आज की इस वीडियो में ना दोस्तों मैं आपको ऐसी तीन प्रकार की आदतें बताने वाला हूँ। इन तीन आदतों को ना दोस्तों आपको आज ही छोड़ना पड़ेगा। अगर आप इन तीन आदतों को अपने अंदर रखते हो तो एक सौ एक टक्का आप जिंदगी में किसी भी औरत को नहीं पटा सकते और आप जिंदगी भर ऐसे ही सिंगल रहोगे और जिंदगी भर आपको ऐसे ही हिलाते रहना पड़ेगा। तो इन तीन आदतों को ना दोस्तों आपको आज ही छोड़ना पड़ेगा। तो अगर आपको दोस्तों जानना है कि कौन सी है वो ऐसी तीन खतरनाक आदतें, तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ना दोस्तों वो आप स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक पूरा देखिए, क्योंकि आधा अधूरा वीडियो देखने से आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, सबसे पहली जो डेंजर और ख़तरनाक आदत है और तो कौन सी है कि सब कुछ काम धंधा छोड़ के सिर्फ औरत के पीछे पड़ना और औरत को ना ज़रूरत से ज़्यादा भाव देना। दोस्तों अगर आपके अंदर ऐसी आदत है कि आप अपना सब कुछ काम धंधा छोड़ के औरत के पीछे पड़ते हो, सिर्फ औरत औरत करते हो और औरत को ना ज़रूरत से ज़्यादा भाव देते हो, उसके पीछे एकदम नौकर जैसे रहते हो, तो आपको ना दोस्तों वो औरत कभी भी नहीं पटने वाली। क्योंकि औरतों को ना दोस्तों आप मुझे पूछ लो, जो मैं बता रहा हूँ ना दोस्तों वो एक सौ एक टक्का सच है। अगर आप मेरी बात मानोगे तो निश्चित आपको वो औरत दोस्तों पड़ जाएगी। औरतों को ना दोस्तों ऐसे ही पुरुष पसंद आते हैं जो अपने काम धंधे के ऊपर फोकस करते हैं। ऐसे पुरुष जो अपना काम धंधा छोड़ के सिर्फ उसके पीछे पड़ते हैं और उसको ना ज़रूरत से ज़्यादा भाव देते हैं, तो ऐसे पुरुष ना उस औरत को बिल्कुल भी पसंद नहीं आते। दोस्तों दुनिया की ऐसी कोई भी औरत नहीं है जिस औरत को एकदम ऐसा निठल्ला बैठा हुआ पुरुष उसको पसंद आ जाता है। दोस्तों ऐसी दुनिया की कोई भी औरत आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। हर औरत को ऐसा लगता है कि जो मेरा बॉयफ्रेंड हो, जो मेरा पति हो, वो अपने काम में व्यस्त रहे, वो अपना काम धंधा करते रहे, वो सब कुछ काम धंधा छोड़ के सिर्फ मेरे पीछे पड़े, ऐसा दुनिया की किसी भी औरत को दोस्तों नहीं लगता। दोस्तों मैं आपको ये बात एक सौ एक टक्का बता सकता हूँ। तो कभी भी दोस्तों बाकी पुरुषों के जैसा सब कुछ काम धंधा छोड़ के औरत के पीछे बावले बिल्कुल भी मत हो जाओ। औरत को भाव दो, औरत के पीछे पड़ो, पर अपना काम धंधा करके दोस्तों। तो ये सबसे पहली आदत है दोस्तों जिसको आपको छोड़ना पड़ेगा। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार की दोस्तों आदत है और सो कौन सी है कि औरत को ना एज अ सेक्स टॉय समझना। क्या बोला मैंने? औरत को एज अ सेक्स टॉय समझना। दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है ना कि औरत सिर्फ ऐसा वाला काम करने के लिए बनी है, औरत के साथ हमको ऐसा वाला ही काम करना है, मतलब औरत ना एक सेक्स की मशीन है, औरत के साथ हमको सेक्स ही करना है, दोस्तों ये आपका नज़रिया आपको कभी भी एक औरत नहीं पटने देगा। क्योंकि औरत को अगर आप सिर्फ ऐसी ही नज़र से देखोगे तो वो औरत ना आपसे कभी भी नहीं पटने वाली। औरत को आपको एक इंसान होने के नाते भी दोस्तों आपको देखना पड़ेगा, तो ही दोस्तों वो औरत आपके ऊपर इम्प्रेस हो सकती है। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे पुरुषों की ऐसी आदत होती है कि अगर उनके सामने कोई औरत आए और वो औरत अगर उस पुरुष के साथ बात करे तो बात करते समय ना उस पुरुष की जो आंखें होती है वो उस औरत के प्राइवेट पार्ट के ऊपर होती है। तो औरत को दोस्तों तुरंत समझ आ जाता है कि ये पुरुष गंदा है और औरत ना उसके बाद उस पुरुष से थोड़ा दूर ही दोस्तों रहना चाहती है, मतलब वो औरत कभी भी उस पुरुष के पास नहीं आना चाहती। दोस्तों दूसरी आदत है जो आपको आज ही छोड़नी पड़ेगी। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार की दोस्तों आदत है जो एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और दोस्तों कौन सी है कि ज़रूरत से ज़्यादा शर्माना और ज़रूरत से ज़्यादा डरना। दोस्तों अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा ही दोस्तों शर्माते हो या फिर ज़रूरत से ज़्यादा ही आप डरते हो तो आपको ना दोस्तों ज़िंदगी में कोई भी औरत एक सौ एक टक्का नहीं पट सकती, क्योंकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस ही दोस्तों बिल्कुल भी नहीं है। तो औरत को पटाने का सपना ना दोस्तों आप बिल्कुल भी मत देखो, क्योंकि औरत को ऐसे ही पुरुष पसंद आते हैं जिनके अंदर कॉन्फिडेंट होता है, जिनके अंदर आत्मविश्वास कूट कूट कर भरा होता है। अगर आप हमेशा ज़रूरत से ज़्यादा शर्माओगे, ज़रूरत से ज़्यादा डरोगे तो औरत को ना आप कभी भी पसंद नहीं आओगे। औरत को ऐसे पुरुष पसंद आते हैं जो कभी भी नहीं डरते और वो कभी भी नहीं शर्माते। तो आपको दोस्तों ऐसा बनना पड़ेगा। तो अगर आपके अंदर ज़रूरत से ज़्यादा शर्माने की आदत है और ज़रूरत से ज़्यादा डरने की आदत है तो आपको ना इस आदत को आज ही छोड़ना पड़ेगा अगर आपको किसी भी औरत को पटाना है तो। दोस्तों दोस्तों अभी आपकी मर्जी है कि आप क्या करें या फिर क्या नहीं करें। जो मुझे बताना था वो, वो दोस्तों मैंने एक सौ एक टक्का बता दिया है। अभी आप मुझे बताओ कि आप क्या करने वाले हो। मैं आपके comment का ना दोस्तों तहे दिल से इंतज़ार करूंगा। तो नीचे comment बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताओ कि आप अभी क्या करने वाले हो। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।